नमस्कार, आप देख रहे हैं Panchpargana khabar और मैं हूं आपके साथ मानवी ठाकुर। शुरुआत करते हैं आज की खास खबरों से। Ranchi के पांच परगना क्षेत्र में लूट की बड़ी घटना सामने आई है। अपराधियों ने हथियार के बल पर बस में लूट की घटना को अंजाम दिया है। इस घटना में करीब 20 लाख रुपए की लूट हुई है। घटना को अंजाम देने के बाद अपराधी जंगली की ओर भाग निकले। वहीं बस के चालक और खलासी घायल है। घटना टाटा-राँची मुख्यमार्ग बुंडू और दशम फल थाना क्षेत्र की बॉर्डर इलाके की है। चलती बस पर अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया है। घटना अहले सुबह की है। घटना के संदर्भ में मिली जानकारी के अनुसार टाटा-राँची मुख्यमार्ग नवाडीह के समीप चार की संख्या में अपराधियों ने हथियार के बल पर शिवम बस में लूट की घटना को अंजाम दिया है। बस मंगलवार को कोलकाता से Ranchi आ रही थी। बस अड़तीस यात्रियों से भरा था। अपराधी भी यात्री बनकर पहुंचे थे। बुंडू नोनू होटल के सामने जैसे ही बस पहुंची वैसे ही अपराधियों ने अपना रूप दिखने लगे। बस और खलासी अपने कब्जे में लेने को प्रयास किए। इस दौरान बस नहीं रोकने पर अपराधियों ने ड्राइवर खलासी पर पिस्तौल तान दी। डरावने के लिए पिस्तौल की बट से हमला किया। अपराधियों ने हथियार और चाकू की नोक पर तीन सब्जी कारोबारी से पैसे भरे बैग लूट लिए और सभी अपराधी अहले सुबह घटनास्थल से भाग निकले। करीब 20 मिनट से अधिक समय तक बस अपराधियों के कब्जे में थी। बस के खलासी के अनुसार अपराधियों ने सीधे व्यापारी के पास पहुंचे और बैग में भरे रुपए देने को कहा। व्यापारी द्वारा नहीं देने पर चाकू रॉड से हमला किया गया। खलासी ने बताया उसे भी अपराधियों ने हमला कर बेहोश कर गाड़ी से गिरा दिया। यात्रियों ने बताया कि गोली चलने जैसी बम में एक आवाज आई। इस घटनाक्रम में चालक खलासी सहित यात्रियों को चोटें आई हैं। बुंडू अनुमंडल अस्पताल में इलाज कराया गया है। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंचकर मामले की जांच में जुटी है। इधर दशमफल थाना प्रभारी प्रेम प्रकाश ने बताया कि करीब 20 लाख की लूट हुई है। अपराधी कोलकाता से ही बस पर सवार थे। पुलिस अपराधियों की तलाश में जुटी है। आज की खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए Panchpargana khabar। नमस्कार।